आप देख रहे हैं समाचार एजनसी अफ इंडिया में साइन नियूज नमस्कार दोस्तों समाचार एजनसी अफ इंडिया की साइन नियूज में एक बार फिर आपका स्वागत है बद्दे प्रदेश के सिवनी जिले में बंद का आवहान 21 जून 2024 शुकरवार को किया गया था चारों खूट सिवनी बंद रहा वास्तों में सिवनी के निवासियों के मन में आकरोश उद्देलना अलग ही दिखाई दे रहे है समाचार एजिंसी एफ इंडिया की साइन योज के लिए कलेश दुबे की रिपोर्ट सिवनी में हम आपको दिखा रहे हैं बाजारों का नजारा बाजार शुकरवार 21 जून को पूरी तरह बंद ही नजार आए ये शहर के मुख्य बाजारों से हम आपको लेकर चल रहे हैं पूरे बाजार ही बंद यहां दिखाई दे रहे हैं दरसल 19 जून बुद्वार को शाम के समय कुछ गौवंश मजगवां जो किवलारी विदानसवाचेतर में आता है के अलावा लखनादौन विदानसवाचेतर के दूमा थाना अंतरगत गिरगटिया के समीप जंगलों में गौवंश मिले थे मृत अवस्था में मिले थे और उन गौवंशों को एक ही तरह से काटा गया था उनका गला यहां आप देख सकते हैं किस तरह युवाओं का अक्रोश दिखाई दे रहा है युवाओं की भीड भी आपको दिखाई दे रही होगी लगातार ही वे नारे बाजी कर रहे हैं धोप खिली हुई है बारिश का समय अपणी मानसून Reins का समय आचुका है पर उसके बाद भी धोप खिली हुई है और आप यहां देख सकते हैं यवाओं की टोली किस तरह उद्वेलित और आक्रोशित है सबसे महत्पूर्ण बात यह है उद्वेलना और आक्रोश के बाद भी सभी संयम के साथ यहां पर आप दिखाई दे रहे होंगे धैर और संयम यवाओं के बीच सपष्ट तोर पर दिखाई दे रहा होगा आक्रोश और उद्वेलना अपनी जगए अलग बात है और धैर और संयम अपनी जगए एक जुदा मसला माना जा सकता है समाचार एजन्सी अफ इंडिया की साइन नियूज के लिए अकलेश दुबे की रिपोर्ट इस पूरे मामले में सिवनी विधायक दिनेश राय बहुत ऐसा प्रतीत हुआ उन्हें सबसे कष्ट हुआ उनके द्वारा कल जो वक्तव दिये गए थे वो हमने आपको सुनाए दिखाए पुलिस अधिक्षक राकेश कुमार सिंग जिला कले अक्टर शितिज सिंगल सभी के द्वारा क्या कहा गया हम आपको कल बता चुके हैं अब बंद का आवहान यहां पर किया गया है सनातन धार्म से संबंदित संस्थानों के द्वारा संस्थान नहीं संगठनों के द्वारा बंद का आयोजन किया गया और बंद में चारों खू सीवनी शहर बंद रहा लंबे समय के बाद इस तरीके का नजारा सीवनी में देखने को मिला जब बंद किसी मामले को लेकर बंद कावान किया गया हो इस तादाद में युवाओं का हुजूम देखने को मिला हो लंबा समय बीट गया है समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइ को बांधा जाना चाहिए और सोशल मीडिया पर 20 जून की रात कुछ इस तरीके के वीडियोज भी सोशल मीडिया पर चल रहे थे जिसके इस सब के बाद भी धूमा थाने से कुछ गौवंज गुजर रहे थे जो वास्ताव में धूमा थाना पुलिस की कारपढ़ा लीग पर प्रशन चिन लगाने के लिए परियाप दुमाने जा सकते हैं विदायक दिनेश राय विदायक राकेश पाल पूर विदायक राकेश पाल सिंग सबी के वक्तव्यों को ध्यान में रखा जाना चाहिए मुख्य मंत्री चूंकि दरसल ये जो दिनेश राय और राकेश पाल सिंग के द्वारा जो बात कही गई थी कि पुलिस कर्मचारी अधिकारियों के CDR कार्ल डिटेल रिकार्ड निकाले जाने चाहिए उनके द्वारा किस किस से कब कब बात की जाती है बहुत गंबीर आरोप पुलिस पर दोनों जन प्रतनीदियों के द्वारा लगाए गए थे केवलारी चेतर का मामला था इसलिए केवलारी के पूर विधायक राकेश पाल सिंग ने भी वही बात कही और दिनेश राय जो सिवनी के तीसरी बार विधायक बने है द्वारा भी यही बात कही गई के पुलिस अधिकारियों के सीडियार निका ले जाने चाहिए इसके पहले सिवनी में इस तरीके के एक पुलिस सुत्रों का कहना है कि इस तरीके की कवायद हो चुकी है जब रमन सिंग से करवार सीवनी में पुलिस अधिक शक के बतोर पदस्ते उस दोरान जिस स्टेज गती से सीवनी से गौवंच का परिवहन होता था उनके दोरा पुलिस कर्मियों के ही कॉल डेटेल रिकार्ड निकाले गए और जैसा पुलिस सुत्रों ने बताया सुत्रों का ये भी कहना था कि उसके बाद उनने सीडियार को निकाल कर चिन्नित किया गया था कि कौन कौन सा पुलिस कर्मी गौवंच के परिवहन करताओं का प्रत्यक्ष या परोक्ष तोर पर साथ देता है ये पुलिस सुत्रों के दोरा जो जानकारी दे गई वह हम आपको बताते है अब हम आपको विश्व हिंदू परिशद के जिलाद्यक्ष अकलेश चोहान क्या कह रहे हैं ये सुनाते हैं अकलेश चोहान को गाय करते है लिए स्वने जिले में आदा सेकड़ा गायों के तुनि इर अंवर संगार किया जाने का विरौध है है और ये विरोध में आज, कोई एक संगटन नहीं, सीवनी की सारी जंता, सारा शनातन धर्म, आज उमर्ण के सीवनी में रोडों पे आया है, बाजार सुएक्षा से बंद किये गए हैं, लोगों के मन में आकरोश है, गाये जिसे हम अपनी माता मानते हैं, जिस माता का दूद प के लिए सीवनी की जंता, सीवनी की सड़कों में उतरी है, ये बाजार बंद किया जा रहा है, बाजार इसी भी तरह से जोर्जवर्दची के बंद नहीं किया गया, लोग इसमें स्वमेव शाविल हुए, लोगों ने अपना बाजार, अपनी दुकान, अपना प्रतिषान स मांग करते हैं, जितने भी लोग इस जगन ने हत्याकांड में सामिल हो, चाहे वो किसी भी जाती तर्म समुदाये के हो, उनको चिनलित करें, उनकी नगन करा के जूदा की माला पहना कर शहर में परेड निगाली जाए, और उनके एक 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 घर चिनलित करके ले इस तो सुना अपने विश्वेन उपर रसरत के अखलेश चोहान का क्या कहना था, और उनके द्वारा पूरी तरह शान्ती पूर्वक इस बंद में युवाओं को के द्वारा व्यापारियों के द्वारा जो समर्तन दिया गया, उसके प्रती आभार भी उनके द्वारा व्यक्त किय गया है, सीवनी में गंगा जमनी यहां पर तहजीब है, उसके चलते ही, सीवनी में माहौल बिगाडने का कितना भी प्रियास किया जाए, पर यहां माहौल बिगडता नहीं है, लोग बहुत समझदार हैं, बहुत संयमित हैं, और लोगों का संयम धैर ही, यहां इस जिले की पूझी माना जा सकता है, इस पूरे मामले में जला पुलिस अधिक्षक वरिष्ट पुलिस अधिक्षक राकेश कुमार सिंग को चाहिए, कि वे जिन जन थाना चेतरों से होकर गौवंश गुजरने की बात सामने आती है, उन थाना चेतरों के थाना प्रभारियों पर लगा समाचार एजनसी अफ इंडिया की साही ने उसके लिए अखलेश दुवे की रिपोर्ट, दरसल एक बात और सिवनी की लोगों को कचोटती है, और बात ये कि भले ही उत्तर प्रदेश से, भले ही बिहार से, भले ही किसी और राज्य से या मद प्रदेश के किसी भी शहर से ग परिवहन जाच चौकी मेटेवानी से इन वाहनों में क्या लदा है, ये वहाँ पर परिवहन जाच चौकी के अधिकारी इसकी तजदीक आखिर क्यों नहीं करते कि इसके अंदर क्या लिया जा रहा है, अगर ये जंगल के रास्ते से जा रहे हैं तो वन वे भाग जो ये कहत परिवहन कैसे गुजर जाते हैं बारिश के समय जंगलों से जंगलों के अंदर चार पहिया वाहन जिपसी के अलावा जो फोर वील राइस होती हैं उनके अलावा दूसरे वहन नहीं गुजर पाते हैं पर ये इस तरीके के एक एक अगर गौवंश की हम बात करें तो एक गुजरना शायद नामुम्किन है या फिर जंगल के रास्ते में पक्की सड़कें उनके द्वारा बना ली गई होंगी इस मामले की जाच के लिए जले के चारों विधायक दिनेश रायक, कमल मस्कोले, रजनीश सिंग, योगेंदर सिंग, दोनों सांसद, फग्गन सिंग को भारती, भारती, सभी को एक मंच पर आकर शाशन से, परिवान मंत्री से, वन मंत्री से बात करनी चाहीए और सारी की सारी जो बात चीत है, उसका ब्योरा सिवनी जिले के नागरेकों के सामने रखनीचा जाहीए। मान करना चाहिए सिवनी में मेटेवानी चोकी मेटेवानी जहाँ चोकी से यह वहन कैसे गुजरते हैं और सिवनी में जो रूट इनके द्वारा अपनाया जाता है सूचना संकलन थानों का सूचना संकलन ऐसा लग रहा है जिस Тण्रीके की हटती है उसके बाद यही प्रतीत हो रहा है कि स्थानों का सुचना संकलन तत्र पूरी तरह से इस पूरे मामले को बहुत संवेधनशीन मामला है इसलिए इस संवेधनशीन मामले को उसी तरह से हैंडल किया जाना चाहिए चाहे जला COLLECTOR हो चाहे पुले सदीक्षक हो सभी को इस पूरे मामले में और बेटर होगा कि किसी सुतंत्र जाच turbines एजेंसी से इस पूरे मामले की जाच की महांग की जाए इसके साथ ही एक बात या निशान लगते दिख रहे हैं क्योंकि एक गौवंश का इतनी जल्दी शाओ परिक्षन शायद संभव नहीं हो सकता है बहराल जो भी तर्थ निकल कर सामने आएंगे 21 जून को पुलिस की और से प्रशाशन की और से इस पूरे मामले में अभी तक कोई बयान नहीं आया है सांसद बालागाट भारती पार्दी उनके संसदी छेत्र में ये गटना नहीं गटी है पर ये बंद का आवहान उनके संसदी छेत्र में हुआ है मंडला के संसद फगन सिंग गुलस्ते जो केंदर में मंत्री भी रहे हैं उनके संसदी छेत्र में पूरी घटना घटी है पर दोनों का मौन तूटा नहीं है जो लोगों के बीच में चर्चा का विशाय बना हुआ है इसके अलावा एक और बात 21 जून को निकल के आ रही है कि कुछ गौवंश और भी रस्ते में कहीं मिले हलाकि इस बात की अभी तक पुष्टी नहीं हो पाई है कि वे कहां मिले हैं पर ये बात सामने आ रही है कि गौवंश और मिले हैं इतनी तादाद में गौवंश को एक तरह से गर्दन काट कर निर्ममता से उनकी गर्दन खाटना इसके पीछे कारण क्या हो सकता है इस बारे में लोग चर्चा करते हुए दिख रहे हैं समाचार एजनसी एफ इंडिया की साई नियूस के लिए अकलेश दुबे की रिपोर्ट इस पूरे मामले में चुकि यह मामला संवेदन शील मामला है इसलिए इस पूरे मामले में प्रशाशन को और जन प्रतनीदियों को जनता को विश्वास में लेने की जरूर से जनता से बात कि यह देख सकते हैं कितना यहाँ पर आपको हुझूम दिखाई दे रहा होगा समाचार एजनसी एफ इंडिया की साई नियूस के लिए अकलेश दुबे की रिपोर्ट अगर आपको समचार एजेंसी अफ इंडिया की साइट साइन यूज में खवरें पसंद आ रहे हैं तो आप इन्हें लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा फिल हाल हम आप से इजाज़त लेना चाहेंगे हम फिर आजरोंगे जय हिंद बीजय में पस जयघाब कीजिए्ज में सब्सक्राइब इंडियर आप कार टत्योंगे हैं अखें गजाबे की से 50 वी उया हैं व my हाईक् समच्प्रूर ओर आपोजम की सथरोंगे हैं प्रहें हिंद्तиход लोः醉 झाल झाल